अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। जैसे क्लास ट्वेल्व के ऑफलाइन क्लास स्टार्ट हुए हैं, कल गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया, गुजरात गवर्नमेंट ने, कि क्लास नाइन, टेन और इलेवन के ऑफलाइन क्लास भी ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई मंडे से स्टार्ट होंगे। हमारे लिए अभी क्लास नाइन और टेन अवेलेबल है। क्लास इलेवन के लिए थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि टेंथ का रिज़ल्ट सीबीएसई का अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है। तो स्टूडेंट्स और पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि जो कुछ चीज़ें मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ, प्लीज़ आप उसको फॉलो करें। सबसे पहला तो नाइन टेन के जो क्लासेस है ऑफलाइन क्लास यानी स्कूल में आके पढ़ाई होगी, वो ट्वेंटी सिक्स जुलाई यानी मंडे से स्टार्ट होगा। क्लास नाइन को मॉर्निंग में आना है और स्टूडेंट्स का टाइम रहेगा स्कूल पे एट फिफ्टीन यानी क्वार्टर पास एट से लेके इलेवन ओ क्लॉक तक। I repeat again, class nine का जो टाइम रहेगा स्कूल में वो रहेगा सवा आठ यानी एट फिफ्टीन से लेके इलेवन ओ क्लॉक तक। और क्लास टेन और ट्वेल्व का जो टाइम रहेगा वो आफ्टरनून का टाइम है, यानी टाइम होगा इलेवन ओ क्लॉक से लेके वन थर्टी तक। इसी टाइम में स्कूल्स में आपका आना भी है, रिपोर्टिंग भी है, फाइव लेक्चर्स लिए जाएंगे और उसके बाद जो टाइम मैंने आपसे शेयर किया उसी टाइम में आपको छुट्टी मिलेगी। पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि ट्रांसपोर्टेशन की जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चों की वो आप केयर करेंगे। दूसरी बात, ये जो अटेंडेंस है वो मैंडेटरी नहीं है, तो जो स्टूडेंट्स घर पे पढ़ाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके लिए लाइव क्लास जो होंगे हमारे नाइन, टेन और ट्वेल्व के वो अभी बंद हो सकते हैं या बंद किए जाएंगे क्योंकि टीचर्स जो है वो ऑफलाइन एजुकेशन में बिजी होंगे। लेकिन अगर स्टूडेंट्स चाहे तो यूट्यूब वीडियोस देख सकते हैं। क्लास एट के लिए अभी परमिशन दी नहीं है, तो इसकी वजह से क्लास एट के जो रेगुलर लाइव लेक्चर्स मॉर्निंग में जो है वो कंटिन्यू रहेंगे, अपने जो भी शेड्यूल है उसी शेड्यूल में कंटिन्यू रहेंगे। दूसरा है कि क्लास नाइन, टेन और ट्वेल्थ के जो ऑफलाइन लेक्चर्स है यानी स्कूल में जो आना है उनका जो नंबर ऑफ डेज़ है वो होंगे फोर डेज़, यानी मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे और थर्सडे। फ्राइडे, सैटरडे, संडे बच्चों की और टीचर्स की छुट्टी रहेगी। उसके बाद अगर कोई चेंजेस आता है टाइमिंग में या शेड्यूल में तो वो स्कूल में बच्चों को इन्फॉर्म किया जाएगा। बच्चों का जो एंट्री है और एग्ज़िट है वो मेन पार्किंग एरिया है, जो हमारा मेन पार्किंग एरिया स्कूल में है, वहीं से आपको आना भी है, वहीं आपका एग्ज़िट भी होगा।
स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि जो प्रोटोकॉल्स है कोविड 19 के रिलेटेड आप उसको फॉलो कीजिए। मास्क है, सोशल डिस्टेंस है, वो सब फॉलो कीजिए। रिसेस आपको नहीं मिलेगा, पानी का बॉटल आपको घर से लेके ही आना पड़ेगा। दूसरी बात है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए ग्राउंड फ्लोर पे क्लासेस अलॉट किए हैं ट्वेल्थ साइंस कॉमर्स के लिए। ट्वेल्व नाइन और टेन के बॉयज़ के लिए जो है वो फ़र्स्ट फ्लोर पे क्लास अलॉट किए गए हैं और नाइन और टेन की गर्ल्स के लिए जो है वो सेकंड फ्लोर पे क्लास अलॉट किए गए हैं। क्लासेस जो भी आपके हैं वो क्लास का जो डोर होता है, डोर के ऊपर क्लास मेंशन किया जाएगा चौक से, तो आप वो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। अब और मेन इम्पोर्टेंट बात, कंसेंट लेटर। पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है स्पेशली क्लास नाइन और टेन के, क्योंकि ट्वेल्थ के कंसेंट लेटर तो हमें मिल चुके हैं, तो कंसेंट लेटर यानी परमिशन लेटर देना ज़रूरी होता है पेरेंट्स का, उसके बगैर स्टूडेंट्स को एंट्री नहीं मिलती है। तो पेरेंट्स, मैं इस वीडियो के बाद व्हाट्सएप ग्रुप में ये कंसेंट लेटर आपसे शेयर कर रहा हूँ, तो वही कंसेंट लेटर आप या तो प्रिंट निकाल लीजिए और उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है वो फिलअप करके जब भी बच्चा स्कूल आता है मंडे को, ट्यूसडे को, जब भी आप चाहो बच्चों को भेज सकते हैं। स्कूल ऑफिशियली स्टार्ट होगा मंडे से, तो बच्चों के साथ ही ये लेटर आपको भेजना पड़ेगा। तो पेरेंट्स अगर चाहे तो ये कंसेंट लेटर जो है, जो मैं आपको व्हाट्सएप पे शेयर कर रहा हूँ, उसकी प्रिंट लेके फिर उस पर साइन करके बच्चों के साथ भेज सकते हैं। या तो फिर अगर प्रिंट का आपको इश्यू है तो आप मंडे को खुद यानी पेरेंट्स स्कूल आके स्कूल में से हार्ड कॉपी लेके वहीं पे साइन करके स्कूल में जमा करवा सकते हैं। तो किसी भी हाल में कंसेंट लेटर ज़रूरी है। Without that students will not be allowed to enter the class. So my humble request to all the people, parents and students, try to cooperate, and inshallah we will have a very good time in the school and students will get all the benefits of offline education. Thank you very much to all of you.